Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से जो रेमेडी शेयर करने लगी हूँ वो बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि इस रेमेडी में मैं आपको आपके बालों के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनका solution बताऊंगी और जो जो इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करेंगे वो सब आपके किचन में इजीली अवेलेबल होंगे। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक ओनियन, प्याज कटा हुआ, उसके छिलके भी साथ, और ब्लैक सीड, कलौंजी, मेथी दाना और सरसों का ऑयल। I hope ये तमाम चीज़ें आपके किचन में अवेलेबल होंगी। इन सबको आपने अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड आपने पानी में नहीं, ऑयल में ही करना है। हाफ ऑयल आपने लेना है और ग्राइंड कर लेना है। और आपने एक ऐसा बर्तन लेना है जो आप किसी और काम के लिए यूज़ ना करते हो, आप इन्हीं रेमेडीज़ के लिए स्पेशल यूज़ करते हो। और बाकी जो हाफ ऑयल ऑयल बच गया था वो भी इसके अंदर आपने मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसको चूल्हे पे चढ़ा कर आपने इसको इतना पकाना है कि ये अच्छे से पक जाए, इसके ऊपर से जितनी भी झाग थी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगेगी और ये रेमेडी आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इस रेमेडी में जो भी चीज़ें हैं वो ओरिजिनल हैं और आपके किचन में अवेलेबल भी हैं और ये बहुत बेनिफिट देती हैं। प्याज तो वैसे भी हमारे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है, आपने अक्सर सुना भी होगा। आपने इस झाग को मुकम्मल ख़त्म करना है। ये झाग तब तक रहेगी जब तक ये इंग्रेडिएंट अच्छे से पक नहीं जाते। जब ये ऑयल हल्का सा ब्लैक होने लगे तो तब आपने इसको निकाल लेना है। अच्छा, अगर मैं ओनियन के बेनिफिट्स बताने लग जाऊँ आपको तो इतने ज़्यादा हैं कि ये वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी स्पेशल हेयर्स के लिए। और अगर मेथी दाना के बेनिफिट बताने लग जाऊँ तो सीरियसली वो भी बहुत ज़्यादा होंगे कि वीडियो जो है वो फिर इतनी लंबी हो जाएगी कि आप लोगों जो देखना भी फिर कहोगे कि बस अब इससे ज़्यादा हमने नहीं देखनी। इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं, बहुत ज़्यादा। वैसे तो बालों की लंबाई के लिए या बालों के बड़े होने के लिए कोई स्पेशल रेमेडी नहीं है, ना ही साइंस ने इस तरह की कोई रेमेडी बनाई है जिससे बाल जो है वो एकदम से लंबे घने हो जाएं। लेकिन ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स जो हैं ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करते हैं बालों पे, कि बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। कि इस तरह से आपने अपने ऑयल को बिल्कुल अच्छे से पकाना है, ब्लैक करना है। ये झाग जो है अब ख़त्म हो चुकी है, अब आपने इसको नीचे उतार लेना है और अच्छे से इसको जो है वो छानना है बहुत ही अच्छे से, ताकि जो हमने ग्राइंड किया था और छोटे छोटे जो इसमें ज़रात वगैरह रह गए हैं वो भी निकल जाए। उनको भी निकालने का मैं आपको ज़रूर एक तरीका बताऊंगी। पहले आपने इसको ठंडा करना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है। देखिए इस तरह से आपने ये जो छोटे छोटे ज़रात हैं इनको भी निकालना है, टेंशन नहीं लेनी, उनको भी निकालने का तरीका बताऊंगी। इस तरह से आपने कटोरी लेनी है, पहले छानी से इसको अच्छे से छान लेना है।
जितना भी था ये आपने इनको नॉर्मल छानना है, ये जितना भी ऑयल है इसको छान लेना है आपने इस तरह से। और ये जो बच गया है ज़रा इसको आपने फेंक देना है क्योंकि अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल जल चुका है। फिर आपने एक टिश्यू लेना है और टिश्यू से वही ऑयल दोबारा से छानना है। टिश्यू जो ऑयल जो है वो टिश्यू को नहीं फाड़ता, लेकिन पानी गर्म अगर आप डालेंगे तो उससे टिश्यू ज़रूर फट जाता है। फिर आपने इसको एक बोतल में बंद करके रख लेना है और इसको यूज़ करना है। पंद्रह दिनों में आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा।